हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Blogger AdSense approval series part two में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हम लोग होस्टिंगर के डोमेन को ब्लॉगर से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैंने ब्लॉगर डॉट कॉम की सीरीज़ स्टार्ट की है और उस पर मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि कैसे आपको डोमेन परचेस करना है, कैसे अपना ब्लॉग स्टार्ट करना है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ब्लॉगर डॉट कॉम पर अपना होस्टिंगर का डोमेन है वो कैसे कनेक्ट करते हैं और अपनी वेबसाइट कैसे वहाँ लाइव करते हैं वो सारा मैं बताने वाला हूँ। तो दोस्तों ये 2021 की बिल्कुल न्यू ट्रिक होने वाली है, तो अगर आप लोग होस्टिंगर से डोमेन परचेस किए हैं तो वीडियो को मिस बिल्कुल ज़रूर ना करें। और दोस्तों साथ में बता दूं कि अगर आपका गोडैडी का डोमेन है या फिर आपने दूसरी किसी वेबसाइट से डोमेन परचेज़ किया है तो ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखी है, वो वीडियो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों डोमेन को ब्लॉगर पर कनेक्ट करने से पहले मैं आप सभी को एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप लोग ब्लॉगर की सीरीज है वो आगे ऐसे ही कंटिन्यू देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को नीचे का लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि आपको होस्टिंगर का डोमेन है वो अपने ब्लॉगर वेबसाइट में कैसे कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो अपना जो डोमेन है उसके यहाँ पर मेन डैशबोर्ड में आ जाना है। अब यहाँ पर हम जाएंगे ब्लॉगर में। यहाँ पर मैंने जो न्यू जीमेल से ब्लॉगर बनाया था वहाँ पर जाऊँगा। अब यहाँ पर मैंने ब्लॉगर पर आईडी क्रिएट नहीं की है, तो हम यहाँ पर सबसे पहले अपना पहला ब्लॉग क्रिएट करेंगे। तो आपको यहाँ पर क्रिएट योर ब्लॉग या फिर साइन अप पर क्लिक कर देना है। हमारा अकाउंट यहाँ पर ऑलरेडी डाला हुआ है तो डायरेक्ट अकाउंट आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले ब्लॉगर का अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पर साइन इन करने के बाद आपको सबसे पहले अपने ब्लॉग का टाइटल देना है। तो हमारी यहाँ पर वेबसाइट है लाइव हिंदी टिप्स, तो मैं यहाँ पर अपने ब्लॉग का टाइटल दे देता हूँ लाइव हिंदी टिप्स। तो इसी तरह आपको अपने टाइटल है वो दे देना है स्टार्टिंग में ही। उसके बाद आपको अपना ब्लॉग स्पॉट एड्रेस चूज़ करना है, तो जो आप चाहे वो यहाँ पर दे सकते हैं, क्योंकि ये हमें रखना नहीं है। हम अपना कस्टम डोमेन यहाँ पर कनेक्ट करेंगे। अगर आपका ब्लॉग एड्रेस अवेलेबल नहीं होगा तो आप इसके पीछे कुछ और डाल दीजिए, कोई यहाँ पर आप वर्ड डाल दीजिए तो आपका यहाँ पर ब्लॉग एड्रेस अवेलेबल हो जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट कर देना है। और यहाँ पर आपको डिस्प्ले नेम दिखा रहा है, तो डिस्प्ले नेम में आप यहाँ पर अपना जो नेम देना चाहते हैं ऑथर का वो यहाँ पर आप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अपनी वेबसाइट का नाम है वही दूंगा, तो लाइव हिंदी टिप्स यहाँ पर रख देता हूँ। उसके बाद हम फिनिश पर क्लिक करेंगे तो हमारा यहाँ पर ब्लॉगर का अकाउंट है वो बन जाएगा। और अब आगे की प्रोसेस है वो आप देख लीजिए कि कैसे यहाँ पर आपको डोमेन कनेक्ट करना है और कैसे आगे की प्रोसेस है वो आप लोग करेंगे। तो यहाँ पर ये नोटिस आपको देखने को मिलती है ब्लॉगर के स्टार्टिंग में, तो आप किस तरह यहाँ पर ये सारी चीज़ें कर सकते हैं वो आपको यहाँ पर इंस्ट्रक्शन मिल जाएंगे।
अब दोस्तों सिंपली आपको सेटिंग्स में जाना है ब्लॉगर में डोमेन कनेक्ट करने के लिए, और यहाँ पर अभी आपको कोई भी चीज़ में छेड़छाड़ नहीं करनी है। ब्लॉगर में सारी जो सेटिंग है उस पर मैं एक सेपरेट वीडियो लाऊंगा, एक पार्ट लाऊंगा, जैसे कि आपको adsense approval में कोई भी दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर हम सबसे पहले कस्टम डोमेन में जाएंगे और यहाँ पर आप, आपको यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट डालना ही डालना है। अगर आप कहीं से भी डोमेन कनेक्ट कर रहे हैं ब्लॉगर में तो आपको डब्ल्यू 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 डॉट डालना ही पड़ेगा। उसके बाद आपका जो भी आपने डोमेन परचेस किया है वो यहाँ पर डाल दीजिए। तो मैं यहाँ पर अपना डोमेन डाल देता हूँ live Hindi tips dot com. तो इस तरीके से आपको अपना डोमेन है वो यहाँ पर सेव पर क्लिक करना है। तो आपको अपने डीएनएस मिल जाएंगे जो आपको अपने होस्टिंगर वेबसाइट में लगाने हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको दो सी नेम मिले हैं। ये दोनों सी नेम आपको अपने होस्टिंगर के अकाउंट में यानी कि जो डोमेन आपका जिस भी वेबसाइट में है वहाँ पर आपको देने हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो यहाँ पर होस्टिंगर में डीएनएस नेम सर्वर का आपको ऑप्शन मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पर डीएनएस रिकॉर्ड में आप जाएंगे तो आपको बहुत सारे डिफ़ॉल्ट यहाँ पर डीएनएस मिल जाते हैं। ये हमारे किसी भी काम के नहीं है, ये सारे आपको डिलीट करते जाना है और ये जितने भी है आपको एक साथ डिलीट कर देने हैं। उसके बाद ही आप न्यू सी नेम और न्यू ए नेम जो आप यहाँ पर मैं बताऊंगा वो आपको कनेक्ट करना है। तो इस तरीके से आपको ये सारे डिलीट कर देने पड़ेंगे, तभी जाके आपका डोमेन कनेक्ट होगा। नहीं तो क्या होगा कि आपकी साइट है वो बिना W W W W dot के ओपन नहीं होगी, या फिर आपकी साइट है वो कभी-कभी होस्टिंगर की वेबसाइट है वहाँ पर रिडायरेक्ट हो जाएंगी। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, आपको सारे ये जो सी नेम है वो एक एक करके डिलीट कर देने हैं। उसके बाद ही अपनी न्यू सी नेम है वो यहाँ पर डाला है। अब यहाँ पर आपको नथिंग फाउंड ऑप्शन आ रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको दो सी नेम ऐड करने हैं, तो आपको सिंपली सी नेम में चले जाना है, आपको यहाँ पर ये हटा देना है। और हमारा पहला सी नेम था डब्ल्यू डब्ल्यू और उसके बाद यहाँ पर उसका जो टारगेट है वो आपको यहाँ पर कॉपी करना है। तो उसके लिए आपको वापस ब्लॉगर में जाना है और आप देख सकते हैं यहाँ पर नेम में डब्ल्यू डब्ल्यू और डेस्टिनेशन में जो आप यहाँ पर देख रहे हैं उसको आपको कॉपी करना है और अपने होस्टिंगर के डोमेन में जाके कनेक्ट कर देना है। तो यहाँ पर आपको सिंपली कॉपी कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर आपको टारगेट में डाल देना है। यहाँ पर आप कंट्रोल वी करेंगे तो आपका पेस्ट हो जाएगा। उसके बाद इसको छेड़ना नहीं है, सिंपली ऐड रिकॉर्ड पर आप क्लिक करेंगे तो आपका पहला सी नेम है वो यहाँ पर आ जाएगा। अब दोस्तों आपको दूसरा अपना सी नेम लगाना है, तो उसके लिए वापस आपको सी नेम में जाना है और आप नेम यहाँ पर आपको ये हटा देना है और यहाँ पर दूसरा आपको जो मिल रहा है आपने यहाँ पर देखने को मिल रहा है नेम में जो है वो आपको कॉपी करना है और यहाँ पर जाके वापस आपको लगा देना है। तो यहाँ पर मैं कंट्रोल सी करके कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर वापस जाके पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर हमारा ये दूसरा सी नेम है वो कॉपी हो गया है। अब यहाँ पर उसका टारगेट है यानी कि उसका होस्ट है वो आपको कॉपी करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लंबा चौड़ा जो भी है वो आपको पूरा कॉपी करना है। यहाँ पर जी वी से स्टार्ट होता है दोस्तों एक बात आपको और बता दूं कि ये जो आपने कॉपी किया है वो आप कहीं नोट कर ले, क्योंकि जब आप इसी ब्लॉगर में दूसरा ब्लॉग बनाते हैं तो आपको ये देखने को नहीं मिलता है। तो आप ये जो सी नेम है वो एक बार यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं, तभी आपको सभी कॉपी कर लेने हैं और कहीं नोट कर देने हैं, ताकि जब भी आप न्यू ब्लॉग बनाए तो वो आप वहाँ फिर से ऐड कर सके। तो जो न्यू ब्लॉगर है इसमें ये प्रॉब्लम होती है, तो आप ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखें। आप अपने ये दोनों सी नेम है, ये खास ये नीचे वाला सी नेम है वो कहीं नोट पैड में नोट करके ज़रूर रखें। अब दोस्तों हमारे दोनों सी नेम है वो यहाँ पर आ चुके हैं। अब दोस्तों आपको सिर्फ चार आईपी एड्रेसेस लगाने हैं, वो कैसे लगाएंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको यहाँ पर ये एक लिंक दी जाती है कि आपको ये लिंक ओपन करनी है और वहाँ पर जाके आपको दोस्तों यहाँ पर गो टू लिंक में जाना है और आपको चार आईपी एड्रेस मिलते हैं, ब्लॉगर के डिफ़ॉल्ट होते हैं। ये आप देख सकते हैं चार एन एम आपको मिल जाते हैं। तो ये चारों है बारी बारी से आपको अपने होस्टिंग के जो भी डोमेन है वहाँ पर जाके आपको लगाने होते हैं। तो हम पुराना जो हमारा ब्लॉगर का डैशबोर्ड था उसमें हम इजीली लगा सकते हैं, लेकिन इसमें हमें यहाँ पर ही आप देख सकते हैं एन एम है सिलेक्टेड ऑलरेडी, यहाँ पर आपको नेम में यही रखना है और पॉइंट में आपको ये जो आपने कॉपी किया है वो आपको यहाँ पर डाल देना है और ऐड रिकॉर्ड पर क्लिक करेंगे तो आपका जो आईपी एड्रेस है वो यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। इसी तरह आपको चारों के चारों यहाँ पर आईपी एड्रेस है वो पेस्ट कर देने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई चेंजेस नहीं है, यहाँ पर ये जो आईपी एड्रेस है वो सभी सेम है, सिर्फ इसमें बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस और थर्टी एट यानी ये तीनों इस तरीके से है। तो आपको इसी तरह यहाँ पर डालते जाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर चारों है वो पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद कैसे कनेक्ट होगा वो भी मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर सिर्फ थर्टी फोर है तो मैं यहाँ पर ऐड रिकॉर्ड कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर हमारा तीसरा है वो थर्टी सिक्स है, तो यहाँ पर आपको फिर से वही प्रोसेस करनी है। थर्टी सिक्स है तो यहाँ पर मैं थर्टी सिक्स कर देता हूँ और यहाँ पर थर्टी सिक्स हो चुका है। अब लास्ट एक थर्टी एट वाला बचा है। तो चारों यहाँ पर आपको आईपी एड्रेस पेस्ट करने ज़रूरी है, वरना आपका डोमेन है वो कनेक्ट नहीं होगा। तो यहाँ पर आपने चारों ऐड कर दिए, उसके बाद जाके आपको अपने ब्लॉगर में वापस जाना है। तो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह आगे की प्रोसेस आपको करनी है। तो यहाँ पर हमारे चारे चारों एन एम है वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो चुके हैं। तो आपको इसी तरह एक बार चेक कर लेना है कि चारों सही है या फिर नहीं। तो अब दोस्तों यहाँ पर हम वापस चलते हैं ब्लॉगर में और मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर सेव करके सेव होता है या फिर नहीं। तो उसके बाद हमारा डोमेन है वो आपको सेव पर क्लिक करके सेव कर लेना है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो डोमेन है वो कनेक्ट हो चुका है ब्लॉगर से। अब दोस्तों सबसे पहले आपको क्या चीज़ करनी है, ये चीज़ आपको खास करनी है कि redirect domain to W W dot live Hindi tips dot com, वरना आपका जो डोमेन है वो बिना डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट के ओपन नहीं होगा और आपको नो कंटेंट का एरर आ सकता है। तो ये चीज़ आप ज़रूर करें। अब यहाँ पर हम व्यू ब्लॉग करेंगे दोस्तों तो हमारा ब्लॉग है वो ओपन हो रहा है या फिर नहीं। तो हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं हमारा डोमेन है वो अभी ब्लॉगर से कनेक्ट हुआ है या फिर नहीं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा डोमेन है वो कनेक्ट हो चुका है, लेकिन अभी साइट ओपन नहीं हो रही है। और दोस्तों ख़ास बात आपको ये चीज़ बता दूं कि आपको यहाँ पर अपना H T T P S on करना ही करना है, नहीं तो आपकी साइट है वो बिना एच टी टी पी एस खुलेगी और वो साइट गूगल में सिक्योर नहीं मानी जाती है। आपको एडसेंस का अप्रूवल तो मिल जाएगा लेकिन वो यूज़र के लिए और एडसेंस फ्रेंडली साइट नहीं होती है, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। जब भी आप अपना कस्टम डोमेन कनेक्ट करें तो ये वाला ऑप्शन और ये दोनों ऑप्शन आपके ऑन होने ही चाहिए। उसके बाद जाके ही आपका अपनी इस वेबसाइट में सारा काम करना चाहिए, नहीं तो आपके यूआरएल है वो चेंज हो जाएंगे। तो आप सबसे पहले ये काम ज़रूर करें, उसके बाद ही जाके अपना डोमेन है वो कनेक्ट करें। तो यहाँ पर दोस्तों अब हमारा डोमेन है वो पूरी तरह से यहाँ कनेक्ट हो चुका है। अब जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो मेरा ये जो वेबसाइट है वो यहाँ पर ओपन हो रहा होगा। और अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ब्लॉगर की कौन सी सेटिंग करनी है, उसके बाद जाकर ही आपको पोस्ट लिखनी है। वरना अगर आप पोस्ट डायरेक्ट लिखने जाओगे दोस्तों तो यहाँ पर क्या होगा कि आपकी गूगल में रैंकिंग है वो नहीं बढ़ेगी और आपको एडसेंस का अप्रूवल भी नहीं मिलने वाला, क्योंकि सेटिंग के बिना आपको जाएंगे तो कुछ ऑप्शन है जो आपको मिसिंग मिलेंगे। तो मिसिंग ऑप्शन के साथ अगर आप पोस्ट लिखोगे तो आपकी पोस्ट की कोई वैल्यू रही नहीं रहने वाली है। तो आप मेरे जो ब्लॉगर सेटिंग का अभी नेक्स्ट वीडियो आएगा उसका वेट करें, क्योंकि दो दिन में मैं वो वीडियो डाल दूंगा और उसके बाद हम आगे की पोस्ट पोस्ट डालना है और थीम कस्टमाइजेशन के सारे वीडियो में लाने वाला हूँ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में यही था कि ब्लॉगर में कस्टम डोमेन कैसे कनेक्ट करते हैं जो हमने होस्टिंगर से लिया था। तो मैं यहाँ पूरी तरह साइट लाइव आपको कस्टमाइज करके दिखाऊंगा और लाइव adsense approval लेकर दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप मुझे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जाइए। अगर आपका खुद का वेबसाइट है तो भी आप मुझे फॉलो करते जाइए। आपको इसी तरह करना है सारी चीज़ें, आपको ईजिली एडसेंस का अप्रूवल है वो मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।